Hello everyone, welcome to my YouTube channel accountancy by Akash Kaushik. आज की वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे chapter number four admission of a partner का क्वेश्चन नंबर 58। 57 तक हमने इससे लास्ट वाली वीडियो में कवर कर लिया है और प्लेलिस्ट के अंदर जाकर आप 1 से लेकर 57 तक के सोल्यूशन देख सकते हैं। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 58 को स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर 58 में दिया गया है कि following was the balance sheet of A and B who were sharing profit in the ratio of two ratio one as at 31st March 2023। तो दो पार्टनर्स हैं ए और बी जिनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमें दिया गया टू रेशियो वन। फिर बैलेंस शीट दी गई है और लास्ट में दिया गया है पास नेसेसरी जर्नल एंट्री। आपको जर्नल एंट्री करनी है इस क्वेश्चन में। To give the effect to the arrangements, prepare profit and loss adjustment account. बेटा जो profit and loss adjustment account किसका नाम होता है, ये रिवैल्यूएशन अकाउंट को ही हम profit and loss adjustment account कहते हैं। तो ये बनाना है, पार्टनर का कैपिटल अकाउंट बनाना है और बैलेंस शीट बनानी है। तो ये तीनों चीज़ बनाने के साथ साथ एक जर्नल एंट्री भी पास करनी है। ठीक है, शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन के अंदर ए बी पुराने पार्टनर्स थे, अब वो एडमिट कर रहे हैं सी को, वो भी कब, फर्स्ट अप्रैल 2023 को। ये बाकी इन्फॉर्मेशन यहाँ दी गई है। तो करेंगे solution number 58 start. Question number 58। तो ये फॉर्मेट मैंने पहले से तैयार कर रखा है ताकि हमारा टाइम ख़राब ना हो। डेबिट साइड में फर्म को होने वाले लॉस लिखे जाएंगे, क्रेडिट साइड में फर्म को होने वाला प्रॉफिट। हम बना रहे हैं रीवैल्यूएशन अकाउंट, जिसका एक और नाम होता है प्रॉफिट और लॉस एडजस्टमेंट अकाउंट। तो ये पढ़ते कहाँ पे हैं, एडजस्टमेंट में। तो एडजस्टमेंट हमें, अ, यहाँ देखेंगे। पहला पॉइंट दिया गया था कि C was to bring 7500 has capital. C मतलब जो नया पार्टनर है वो पिचहत्तर सौ यानी 7500 कैपिटल का पैसा लाएगा, 3000 गुडविल का पैसा लाएगा और बिजनेस में 1/4 शेयर के लिए वो एडमिट हो रहा है। कैपिटल और जो गुडविल का पैसा है ये पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाएगा, तो यहाँ पे इसका कोई लिंक नहीं है रिवैल्यूएशन अकाउंट में। फिर वैल्यू ऑफ स्टॉक, स्टॉक और प्लांट मशीनरी हमारे बिजनेस के एसेट होते हैं, इनकी वैल्यू रिड्यूस हो गई, कम हो गई 5% से, कम हो गई तो लॉस हो गया, लॉस हो गया तो डेबिट साइड में लिखा जाएगा टू, जिस जिस एसेट की वैल्यू कम हुई है तो यहाँ लिखा जाएगा टू स्टॉक अकाउंट और to plant and machinery account. ठीक है, अब जो भी इनकी वैल्यू थी वो 5% कम होगी, तो यहाँ पे स्टॉक की वैल्यू कितनी दी गई है, दस हज़ार रुपये, इसकी 5% कितना होगा, 500 रुपये कम हो गई। फिर प्लांट और मशीनरी कितना दिया गया है, सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, इसका 5% आ जाएगा एट सेवेंटी फाइव रुपीज़।
ठीक है, उसके बाद देखेंगे क्वेश्चन में दिया गया है सेकंड पॉइंट के बाद थर्ड पे कि प्रोविजन बनाना है डाउटफुल डेट कितना in respect of debtor three seventy five, ये पैसे डूबने के चांस हैं डायरेक्टर डेटर से। तो बेटा प्रोविजन बनाना पड़ेगा तो लॉस है, और सारे लॉस को हम रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में दिखाते हैं। To provision for bad debt या डाउटफुल डेट की शायद ये पैसा डूब सकता है। कितने पैसा डूबने के चांस हैं? थ्री सेवेंटी फाइव। और क्वेश्चन के अंदर जो लास्ट पॉइंट हमें दिया गया था कि बिल्डिंग, बिल्डिंग हमारे बिजनेस की एक एसेट होती है जिसकी वैल्यू अप्रिशिएट हुई है, बढ़ी है दस परसेंट से। बिल्डिंग थी पहले पच्चीस हज़ार की, दस हज़ार दस परसेंट से बढ़ गई तो पच्चीस सौ रुपये से बढ़ गई, प्रॉफिट हो गया तो कहाँ लिखेंगे? रिवैल्यूएशन के क्रेडिट साइड में, बाय बिल्डिंग अकाउंट। पच्चीस हज़ार रुपये का दस परसेंट कितनी वैल्यू बढ़ गई है बिल्डिंग की? पच्चीस सौ रुपये। और कुछ भी है नहीं है, टोटल करेंगे, टोटल कितना आ गया? हमारी क्रेडिट साइड ज़्यादा आ रही है, जो क्रेडिट साइड का टोटल है वो इसी टोटल को हम डेबिट साइड में लिखेंगे। हमारी डेबिट साइड कम आ रही है, यानी कि हमें प्रॉफिट ज़्यादा हुआ, रिवैल्यू करते वक्त लॉस कम हुआ, तो ओवरऑल हमें प्रॉफिट हो गया। तो यहाँ लिखेंगे टू प्रॉफिट शेयर। प्रॉफिट जो शेयर किया जाता है रिवैल्यूएशन अकाउंट का वो किया जाता है ओल्ड पार्टनर में, ओल्ड रेशियो में। इसको लेस करेंगे तो आ जाएगा सेवन फिफ्टी, और ओल्ड पार्टनर ए और बी है और ओल्ड रेशियो है टू रेशियो वन, तो प्रॉफिट का शेयर ए को मिलेगा फाइव हंड्रेड और बी को मिलेगा टू फिफ्टी। उसके बाद बनाना है पार्टनर का capital account. Partner capital account का फॉर्मेट आप यहाँ देख रहे हैं। सबसे पहले क्रेडिट साइड लिखी जाती है, जो पैसा पार्टनर को मिलेगा वो क्रेडिट साइड में लिखेंगे, जो पैसा पार्टनर की कैपिटल अकाउंट से कम होगा उनको डेबिट साइड में लिखा जाएगा। तो सबसे पहले तो हम लिखते हैं बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। किस चीज़ का बैलेंस? कैपिटल के बैलेंस की बात चल रही है। और कैपिटल का बैलेंस हमें कहाँ मिलता है? कैपिटल का बैलेंस हमें कहाँ मिलता है? वो क्वेश्चन की यहाँ मिलता है। कैपिटल का बैलेंस कितना है? ए और बी का पंद्रह हज़ार और दस हज़ार, यहाँ लिख दिया जाएगा। ए का कैपिटल का बैलेंस है पंद्रह हज़ार रुपये, बी का कैपिटल का बैलेंस है दस हज़ार रुपये। इनके बैलेंस के बाद जो नया पार्टनर आया है वो भी तो कैपिटल का पैसा लेकर आया है, ये कहाँ मिलता है? एडजस्टमेंट में। तो फर्स्ट पॉइंट में दे रखा है C seventy five hundred capital का पैसा लाया है, थ्री थाउजेंड रुपीज़ गुडविल के लेकर आया है। तो कैपिटल का जो पैसा लाया है उसके लिए आप या तो बाय कैश अकाउंट भी लिख सकते हैं या बाय बैंक अकाउंट भी लिख सकते हैं। तो कितना पैसा लेकर आया वो कैपिटल का? सी सेवेंटी फाइव हंड्रेड। फिर वो गुडविल का पैसा भी लाया। गुडविल का पैसा जब एक नया पार्टनर लाता है तो उसके लिए लिखा जाता है by premium for goodwill, by premium for goodwill. और ये पैसा किस रेशियो में दिया जाता है? सेक्रीफाइसिंग रेशियो में दिया जाता है। किसको दिया जाता है? ओल्ड पार्टनर को। क्योंकि देखो नया पार्टनर गुडविल का पैसा लाया, जिसने गुडविल क्रिएट की थी उन्हीं को दिया जाएगा। और सी के आने से पुराने पार्टनर्स ने क्या किया होगा, सेक्रीफाइस, तो उनको सेक्रीफाइसिंग रेशियो में ये पैसा दिया जाता है। क्वेश्चन में नया रेशियो नहीं है तो ओल्ड रेशियो हमारी क्या हो जाएगा, सेक्रीफाइसिंग, यानी कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या हो जाएगा हमारा, होता फॉर्मूला क्या होता है, old ratio minus new ratio. हमारे पास जो ओल्ड रेशियो है टू रेशियो वन है, क्वेश्चन में नया रेशियो है ही नहीं, तो बेटा टू रेशियो वन ही हमारा क्या हो जाएगा, ओल्ड रेशियो क्या बन जाएगा, सेक्रीफाइसिंग रेशियो बन जाएगा। तो बेटा कितना पैसा, तीन हज़ार रुपये, वो टू रेशियो वन में करेंगे तो दो हज़ार रुपये गुडविल का पैसा ए को मिलेगा और वन थाउजेंड रुपीज़ पैसा किसको मिलेगा, बी को मिलेगा। फिर चीज़ों को रिवैल्यू करते वक्त क्या हो गया था, प्रॉफिट हो गया था रिवैल्यूएशन अकाउंट में, और कोई भी फ़ायदा होता है पार्टनर को वो उसकी क्रेडिट साइड में जाता है। क्या लिखेंगे, बाय रिवैल्यू करते फ़ायदा कौन से अकाउंट से पता लगा हमें, रिवैल्यूएशन अकाउंट से, और ब्रैकेट में क्या लिख दिया जाएगा, प्रॉफिट। ए को कितना प्रॉफिट हुआ, फाइव हंड्रेड का, बी को कितना प्रॉफिट हुआ, टू फिफ्टी का। क्या ये बात क्लियर है? इसके बाद इनका टोटल किया जाएगा। ए को कितना पैसा मिल रहा है फर्म की तरफ से, सत्रह हज़ार पाँच सौ, बी को कितना पैसा मिल रहा है, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, तो यहाँ लास्ट में क्या है, सात हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार पाँच सौ, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, सात हज़ार पाँच सौ। To balance carry down. कोई चीज़ उनके अकाउंट से कम हो रही है? बिल्कुल नहीं। तो बेटा ए को कितना पैसा मिलेगा, सत्रह हज़ार पाँच सौ, बी को कितना पैसा मिलेगा, ग्यारह हज़ार दो सौ पचास, और सी को कितना पैसा मिलेगा, उसका कैपिटल का पैसा रहेगा सेवेंटी फाइव हंड्रेड। अब क्या बनाएंगे हम, बैलेंस शीट। जो नई बैलेंस शीट बनती है वो बनती है किससे, नई बैलेंस शीट जो बनती है वो बनती है पुरानी बैलेंस शीट से और रीवैल्यूएशन अकाउंट से। किससे, नई बैलेंस शीट से और रीवैल्यूएशन अकाउंट से। आप यहाँ देखेंगे बिल्डिंग, बिल्डिंग पहले कितनी थी, पच्चीस हज़ार रुपये। बिल्डिंग की कीमत कितनी बढ़ गई है, पच्चीस सौ रुपये से बढ़ गई है। तो बिल्डिंग की कीमत पहले पच्चीस हज़ार थी, अब पच्चीस सौ से बढ़ गई है, कितनी हो गई है, twenty seven thousand five hundred. Next आप यहाँ देखेंगे प्लांट और मशीनरी कितनी की थी, सत्रह हज़ार पाँच सौ की थी। तो अब सत्रह हज़ार पाँच सौ का सामान एट सेवेंटी फाइव रुपीज़ से कम हो गया, तो अब कितने का रह गया, sixteen thousand six hundred twenty five का ये सामान रह गया। उसके बाद स्टॉक, स्टॉक कितने का था, दस हज़ार रुपये का था, कितना कम हो गया था, स्टॉक की वैल्यू पाँच सौ रुपये से कम हो गई थी। तो यहाँ लिखेंगे जी स्टॉक जो हमारा सत्रह सॉरी दस हज़ार का था, पाँच सौ रुपये से कम हो गया तो कितने का रह गया? नौ हज़ार पाँच सौ का रह गया। उसके बाद डेटर कितने थे? Four thousand eight seventy five के थे और उन्होंने बोला है कि उसके ऊपर क्या बनाना है? प्रोविज़न बनाना है कि शायद हमारे थ्री सेवेंटी फाइव पैसे डूब भी सकते हैं। तो हम यहाँ बनाएंगे डेटर। क्या बनाएंगे? डेटर। डेटर की वैल्यू लिखेंगे कितनी थी? Four thousand eight hundred fifty थी। माइनस करेंगे प्रोविज़न, शायद जो पैसा हमारा डूब सकता है। कितना पैसा? थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव। तो कितने पैसे डेटर पर मिलने के चांसेस हैं? Four thousand four hundred seventy five. उसके बाद क्या है लास्ट में? कैश इन हैंड। तो लिखेंगे कैश इन हैंड। पहले से कितना कैश था पहले ये लिखा जाएगा। पहले से फर्म में कितना कैश था? सिक्स हंड्रेड रुपीज़। फिर एक नया पार्टनर आया, नया पार्टनर कैश में कितना पैसा लेकर आया कैपिटल का? सेवेंटी फाइव हंड्रेड और गुडविल का थ्री थाउजेंड। लिख देंगे भाई कैश पहले से सिक्स हंड्रेड था, नया पार्टनर आया सेवेंटी फाइव हंड्रेड तो कैपिटल का पैसा लाया, थ्री थाउजेंड गुडविल का पैसा लाया। तो अब टोटल कितना पैसा आ गया फर्म में? ग्यारह हज़ार सौ रुपये कैश में है फर्म के पास। उसके बाद लिखेंगे बैलेंस शीट के अंदर देखेंगे कैपिटल लिखी जाएगी पार्टनर्स की। कौन सी कैपिटल? वो जो कैपिटल है पार्टनर कैपिटल अकाउंट में सारी कैपिटल एडजस्ट करने के बाद जो कैपिटल आती है ये कैपिटल लिखी जाएगी कहाँ पर? बैलेंस शीट में। तो लिखेंगे कैपिटल किसकी? तीनों पार्टनर्स की। तो कैपिटल लिखी जाएगी तीनों पार्टनर्स की। तो यहाँ लिखेंगे कैपिटल अकाउंट्स किसका? ए का, बी का और सी का। बेटा तो ए की कैपिटल कितनी बची है, मतलब सारी एडजस्टमेंट करने के बाद सत्रह हज़ार पाँच सौ। बी की कैपिटल बची है सारी एडजस्टमेंट करने के बाद ग्यारह हज़ार दो सौ पचास और सी कैपिटल का कितना पैसा लेकर आया है? सात हज़ार पाँच सौ। टोटल इनकी कैपिटल को ऐड ऑन करेंगे आ जाएगा छत्तीस हज़ार दो सौ पचास, thirty six thousand two fifty. फिर नेक्स्ट दिया गया था क्रेडिटर जो thirty two thousand nine fifty के थे, या ना तो कम हुए ना ज़्यादा हुए, ना ही कम हुए ना ज़्यादा हुए। तो यहाँ लिखेंगे आप क्रेडिटर्स कितना लिखा जाएगा? Thirty two thousand nine fifty. ठीक है, अब दोनों साइड का क्या करेंगे हम टोटल, अगर ये मैच हो जाती है तो हमसे कोई गलती नहीं हुई, अदरवाइज हमने कोई ना कोई गलती कर दी होगी। पेपर में आपके लिए आपको पता लग जाएगा। तो टोटल करेंगे sixty nine thousand two hundred, sixty nine thousand two hundred.
ठीक है, इसके बाद इन्होंने बोला था आपको क्या करना है, जर्नल एंट्री भी पास करनी है। तो जर्नल एंट्री होती है वो अकाउंट से ही पास होती है, अगर आप ध्यान देंगे तो। तो आप यहाँ समझेंगे बेटा रीवैल्यूएशन अकाउंट से अगर जर्नल एंट्री पास करनी है तो कौन सी होगी, क्या होगी, वो समझेंगे। ठीक है, तो ये तो बड़ा आसान है, किस डेट को होगी ये चीज़ कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि जिस दिन हम सारी चीज़ें कर रहे हैं, यदि नए पार्टनर को एडमिट कर रहे हैं, उसी दिन सारा काम होगा। तो सबसे पहली एंट्री यहाँ से करेंगे। आपकी डेबिट साइड में आपको पता है अकाउंट से अगर हम जर्नल एंट्री की तरफ जाते हैं तो साइड क्या हो जाती है, चेंज। किसी भी अकाउंट से आप जर्नल एंट्री की तरफ जाएंगे तो साइड क्या हो जाएंगी, चेंज। ठीक है, उसके बाद यहाँ से सबसे पहले यहाँ से करेंगे, फिर पार्टनर कैपिटल से, और फिर बैलेंस शीट से कोई हुई एंट्री होती नहीं। तो हमें पता है कि नया पार्टनर आया है, जब नया पार्टनर आया है तो बेटा वो पैसा भी लेकर आया, किस चीज़ का पैसा लाया होगा, कैपिटल का पैसा। तो सबसे पहले हम उसकी एंट्री कर देते हैं। कौन सी डेट को आया है वो, एक अप्रैल 2023 को। तो यहाँ लिखा जाएगा twenty twenty three April one. जब एक पार्टनर आया एक अप्रैल 2023 को, बेटा पैसा लाया, तो एंट्री क्या होगी, cash account debit, cash account debit to C's capital account. जो नए पार्टनर का नाम है सी, वो कैपिटल का पैसा लाया, टू क्या लिखा जाएगा, to premium for goodwill account. C capital का कितना पैसा लेकर आया, सेवेंटी फाइव हंड्रेड। गुडविल का कितना पैसा लेकर आया, थ्री थाउजेंड रुपीज़। तो टोटल पैसा कितना आया, ten thousand five hundred rupees. Being C brings his share of capital and goodwill in cash. ठीक है, अब वो गुडविल का पैसा देखो, कैपिटल का पैसा तो हो गया एडजस्ट। ठीक है, उस गुडविल का पैसा किसको मिलता है, किसको मिलता है, पार्टनर्स को मिलता है। सेम डेट को लिख देंगे। ठीक है ना, ईयर तो हमने ऊपर मेंशन किया ही हुआ है, अप्रैल वन। गुडविल का पैसा मिलता है किसको, जो नया पार्टनर आता है ओल्ड पार्टनर्स को मिलता है, वो भी सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो लिखेंगे premium for goodwill account debit to A's capital account to B's capital account. ठीक है, यहाँ लिखेंगे बीइंग अमाउंट ऑफ गुडविल या फिर C's share of goodwill credited to किनको, old partners capital account in किस रेशियो में दिया जाता है? इन सेक्रीफाइसिंग रेशियो। अब गुडविल का पैसा लाया कितना था? सी थ्री थाउजेंड रुपीज़, वो भी किस रेशियो में? सेक्रीफाइसिंग में, जो हमने पहले ही कर लिया था क्वेश्चन में, नया रेशियो तो है नहीं, तो ओल्ड ही हमारी क्या होगी? सेक्रीफाइसिंग, यानी टू रेशियो वन। तो इसको करेंगे टू रेशियो वन में, तो ए को मिलेगा गुडविल का पैसा वो टू थाउजेंड और बी को ये पैसा मिलेगा वन थाउजेंड। ठीक है, फिर रीवैल्यूएशन अकाउंट, ये तो हो गया। अब रीवैल्यूएशन अकाउंट के अंदर जब अकाउंट से हम कहाँ जाते हैं? एंट्री की तरफ जाते हैं, साइड क्या हो जाती है? चेंज। तो स्टॉक के ऊपर नुकसान हुआ, प्लांट मशीनरी के ऊपर हमें नुकसान हुआ, लॉस हुआ, प्रोविजन बना ये भी लॉस हुआ, तो सारे लॉस हमारे डेबिट से कहाँ चले जाएंगे? क्रेडिट में। तो डेबिट में किसको लिखेंगे? रीवैल्यूएशन अकाउंट को। तो एंट्री करेंगे सेम डेट को, अप्रैल वन को। एंट्री क्या होगी? रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू, बेटा जिस जिस चीज़ पे नुकसान हुआ था, to stock account, to plant and machinery account, to provision for doubtful debts account, being value of assets decreased या रिड्यूस्ड। एसेट्स की वैल्यू क्या हो गई है? कम। स्टॉक की वैल्यू कितनी कम हुई है? पाँच सौ रुपये से। ठीक है, प्लांट मशीनरी की वैल्यू कम हुई है एट सेवेंटी फाइव रुपीज़ से, provision three seventy five rupees से, और टोटल, टोटल जो लॉस हो चुका है वो हो गया सत्रह सौ पचास रुपये का। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ देखेंगे बिल्डिंग पर हमें क्या हुआ था? फ़ायदा हुआ था। ये हमारा क्रेडिट साइड में लिखा हुआ है एक अकाउंट के अंदर, वो रिवैल्यूएशन अकाउंट में क्रेडिट साइड में लिखा है। अगर हम एंट्री करेंगे तो क्रेडिट से कहाँ जाएगा ये? डेबिट में। तो अगर ये डेबिट में चला जाएगा तो क्रेडिट में किसको लिखेंगे? लिखेंगे रिवैल्यूएशन अकाउंट को। तो इसकी भी एंट्री करेंगे सेम डेट को, अप्रैल वन को। अप्रैल वन को इसकी एंट्री की जाएगी। जो प्रॉफिट हुआ है क्या लिखेंगे? Building account debit to revaluation account being well being the value of building improved. जो वैल्यू थी बिल्डिंग की वो क्या हो गई? बढ़ गई, इम्प्रूव्ड या एप्रिशिएटेड भी लिख सकते हैं। कितनी वैल्यू बढ़ी है? ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से बढ़ी है तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड का क्या हो गया? प्रॉफिट हो गया है। ठीक है, हमें फिर पता लग गया था रीवैल्यू करने पर प्रॉफिट हो गया था। अभी प्रॉफिट का पैसा किसको मिलेगा? ए और बी को मिलेगा। डेबिट से ये ए और बी को हम कहाँ लिखेंगे? क्रेडिट में लिखेंगे। तो डेबिट में किसको लिखा जाएगा? रिवैल्यूएशन अकाउंट को। तो एंट्री क्या बनेगी हमारी? अप्रैल वन को क्या लिखा जाएगा? Revaluation account debit to A's capital account to B's capital account. Revaluation पे प्रॉफिट कितना हुआ था? सेवन फिफ्टी रुपीज़ का। ए को कितना पैसा मिलेगा? फाइव हंड्रेड रुपीज़ तो होता है ओल्ड पार्टनर ओल्ड रेशियो में, और यहाँ पर टू फिफ्टी रुपीज़। ठीक है, फिर बीइंग करके लिख देंगे, being revaluation profit distributed among the old partners, among the old partners in old ratio. ठीक है, तो क्लास ये हमने पूरा क्वेश्चन 58 कवर कर लिया है। आपको किसी भी पार्ट के अंदर, किसी भी अकाउंट में किसी भी तरह का डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, थैंक यू।